जब भगवान को आपसे प्यार होता है तो वो आपके लिए वही करते हैं जो आपके लिए अच्छा होता है और उन तमाम लोगों से आपको दूर कर देते हैं जो आपकी काबिल नहीं होते जिस इंसान की सोच और नियत अच्छी होती है भागवान उनकी मदद करने के लिए किसी ना किसी रूप में जरूर आते है मनुश्य सुबह से शाम तक काम करके उतना नहीं धखता जितना चिंता और क्रोध के कारण एक शण में धख जाता है जहां आदर नहीं वहां जाना मत जो सुदता नहीं उसे समझना मत लोपचता नहीं उसे खाना मत और जो सत्ते पर भी रूठे उसे मनाना मत तुम्हारे आज के किये गए कर्म भाविशे में सुख तथा दुख निर्मित करते हैं समय उसे दीजे जो तुम्हारी कद्र करे इस्तमाल नहीं क्योंकि आज कल लोग कद्र कम और इस्तमाल ज़ादा करते हैं गुस्सा, शक और फिक्र वही इनसान करता है जो आपको खुद से ज़ादा प्रेम करता है वना इस दुनिया में किसी को किसी से कोई मतलब नहीं किसी ने कहा दुनिया प्यार से चलती है, किसी ने कहा दुनिया दोस्ती से चलती है, लेकिन ईश्वर कहते हैं ये दुनिया सिफ मतलब से चलती है हर चीज में समर्पन ज़रूरी है, मगर आत्प सम्मान का नहीं हालात को ऐसा न होने दे कि आप हिम्मत हार जाए बलकि हिम्मत ऐसी रखे कि हालात हार जाए सोच अच्छी रखो लोग अपने आप अच्छे लगने लगेंगे नियत अच्छी रखो काम अपने आप ठीक होने लगेंगे दिल से फैसला करो कि तुम्हें क्या करना है, दिमाग अपने आप रास्ता निकाल लेगा सला देने तो हजारों आते हैं, लेकिन जब साथ देने की बारी आती है, तब केवल भगवान आते है जब तक तुम डरते रहोगे, तुमारी जिन्दीगी के फैसले लोग ही लेते रहेंगे मन ऐसा हथ्यार है, जिसका सही इस्तमाल किया, तो वहां हर समस्या पर जीत दिलाता है, वरना आपको ही चुपता रहता है उपर वाला उनी लोगों को मुश्किलों से आजमाता है, जिस पर उसे जीतने का भरोसा होता है दुनिया में अगर छोड़ने जैसा कुछ है, तो दूसरों से उम्मीद करना छोड़ दो तुम अपने भविश्य की चिंता मत करो, वर्तमान में जियो और अपने वर्तमान को सुधारो, तुम्हारा भविश्य अपने आप सुधार जाएगा हर वो चीज जहर है, जो जिन्दिगी में आवश्क्ता से अधिक होती है दोका देने वाला सोचता है, कि मैंने तो आराम से इसे मूर्ख बना दिया, पर वो यह कभी नहीं समझ पाता कि एक खुबसूरत रिष्टा और एक अच्छे इंसान को वो हमीशा के लिए खो रहा है आनुबाव कहता है, कि भगवान से की कई प्रात्ना कभी खाली नहीं जाती, बस लोग प्रतिक्षा नहीं करते खुद को अकेला महसूस न करे, क्योंकि भगवान हमीशा आपके साथ है आप मूर्ख लोगों को जितना कम जवाब देंगे, आपका जीवन उतना शांती पूर्ण रहेगा दुख और परिशानिया, इश्वर की बनाई हुई एक प्रियोक शाला है, जहां आपकी प्रतिभा और आत्म विश्वास को परखा जाता है जर्वत से ज़ादा आराम और हद से ज़ादा प्रेम इंसान को अपाहिच बना देता है जो हो रहा है, उसे होने दो, भगवान ने तुम्हारी सोच से बहतर तुम्हारी लिए सोच रखा है जर्वत होगी, तो ही ये दुनिया याद करेगी बाकी आप कहाँ पड़े हो, किस हालात में हो, क्या करते हो, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता जिसने ये सीख लिया कि कब और कहाँ कैसे बोलना है, उसको जिन्दगी में सफल होने से कोई नहीं रोक सकता जैसे कमान से निकला तीर वापिस नहीं आ सकता वैसे ही मूँ से बोले गए शब्द कभी वापिस नहीं आते इसलिए जब भी बोलो तो सोच समझ कर बोलो सोचो तो आप बिल्कुल अकेले हो ठीक से सोचो तो यही सत्य है हम इंसान को तुरंत परिणाम के पीछे भागने की आदत होती है पर धैरे रखना ज़रूरी होता है कोई भी बड़ी सफलता समय लेती है पूरी होने में रिष्टे कभी नहीं बदलते रिष्टे निभाने वाले बदल जाते है किसी के आने या जाने से जिंदिगी नहीं रुकती बस जीने का अग्दास बदल जाता है जब आपको लगने लगे कि आपका सपना इतना बड़ा और अलग क्यों है तो समझ लेना आपने सपने को नहीं सपने ने आपको चुना है मुसीबत में फस जाने पर मनुष्य को ग्रह दोश, वास्तु दोश, पित्र दोश, शांती दोश सब दिखाई देने लगते हैं लेकिन खुद का दोश कभी नहीं दिखाई दिता शांत मन से लिया गया हर निर्ने आपको सही परिणाम दिता है जिन्दिगी बहुत छोटी है, जो हमसे अच्छा व्यवार करते हैं, उन्हें धन्यवाद कहो और जो हमसे अच्छा व्यवार नहीं करते, उन्हें मुस्क्रा कर माफ कर दो अपनी खूबियों को पहचानो, क्योंकि कम्या निकालने वाले तो बहुत मिलेंगे आगे बढ़ने की कोशिश करते रहो, क्योंकि पीछे कीचने वाले तो बहुत मिलेंगे किसी को बोलने से पहले, यदि एक बार सोच लिया जाए, तो फिर सोचने के पश्टात, सो बार सोचने की जरुवत नहीं पड़ेगी तीन चीजे एक बार निकल गई, तो वापिस नहीं आती तीर कमान से, बात जुबा से, प्राण शरीर से किसी का बुरा करके कभी खुश मत होना, क्योंकि जब उपर वाला हिसाब करता है तब समझने के लायक तो क्या, रोने के लायक भी नहीं छोड़ता है मूर्ख व्यक्ति की पहचान उसकी वाणी से होती है, और एक बुद्धिमान व्यक्ति की पहचान उसके मौन से अगर आवाज उची हो, तो कुछ लोग सुनेंगे, और अगर बात उची होगी, तो बहुत से लोग सुनेंगे बुरा वक्त एक ऐसी तिजोरी है, जहां से सफलता के हतियार निकलते है खुद के दम पर एक अलग पहचान बनाओ, दूसरों के बनाए रस्ते पर आप दूसरे नंबर पर ही रहोगे कभी पहले नंबर पर नहीं आपाओगे विश्वास के साथ प्रात्न करो, भगवान आपको सब कुछ देंगे, जो आपने दिल से मांगा है संगर्ष के समय व्यक्ति अकेला होता है, परन्तु सफलता मिलने पर पूरी दुनिया उसके साथ होती है मनुष्य अपने दुख से जादा दूसरों का सुख देखकर दुखी होता है भरोसा यदि श्री कृष्ण पर हो, तो वो सिर्फ कृपा ही नहीं करते, सार्थी भी बन जाते है क्यों रोते हो मन का ना होने पर, जो लिखा है, वो होकर रहेगा एक रास्ता बन करने से पहले, भगवान दस रास्ते खोल देते है गर्मी के मौसम में पत्ते सूखने के बाद सभी पंची खोसला नहीं छोड़ते क्योंकि वो भी जानते हैं कि बरसात आएगी और पेड़ पर नए पत्ते आएंगे जो हुआ, उसे भूलकर नई शिरुवात करो, और याद रखो, जिसका कोई नहीं होता, उसका भगवान होता है श्रीक्रेशन कहते हैं कि हर इंसान में ये काबिलियत होती है कि वो अपना हर सपना पूरा कर सके, पर कोई सफल इसलिए नहीं हो पाता क्योंकि वो तुरंट सफल होना चाहते हैं, या फिर आधे में ही हार मान जाते हैं इसलिए अगर आपको सफल होना है, तो तहरे रखें और अपना पूरा ध्यान हर उस छोटे-छोटे कदम पर दे जो आपको आपकी लक्षे की और ली जाए एक बार एक भिकारी कई सालों से एक पुराने खराब हुए बक्से पर बैट कर भीक मांग रहा था एक दिन एक अजनभी इंसान उस भिकारी के पास से गुजर रहा था उस भिकारी ने उस इंसान से खाने पीने के लिए कुछ पैसे मांगे उस इनसान ने कहा मेरे पास तो तुम्हें देने के लिए पैसे नहीं है लेकिन उस इनसान ने गौर किया कि वह बिखारी एक पुराने बक्से पर बैठा है उस इनसान ने पूछा यहां क्या है उस बिखारी ने बोला कुछ नहीं ये एक खराब हुआ पुराना बक्सा है यह काफी समय से यहीं पड़ा हुआ है उस इंसान ने पूछा क्या तुमने इसे कभी खोल कर देखा है उस बिखारी ने जवाब दिया क्या करूं इसे खोल कर यहां खाली ही होगा उस इंसान ने बिखारी से कहा कि तुम इस बकसे को खोल कर तो देखो वो बिखारी बकसा खोलने के लिए राजी हो जाता है वह बकसा काफी पुराना था इसलिए उसे खोलने में काफी दिक्कत हो रही थी लेकिन कुछ समय बाद उस बिखारी ने उस बकसे को खोल दिया बिखारी ने जैसे ही बकसे के अंदर देखा तो वह हैरान हो गया इतने सालों से बिखारी जिस बकसे पर बैठा था वो असल में हीरे जवारत से भरा हुआ था अगर ठीक से सोचा जाए तो हम इनसान भी उस बिखारी की तरह है हम बाहर की दुनिया देखते हैं अपने अंदर कभी जाकने की कोशिश नहीं करते हम सबी बाहर खुशियां तलाश करते हैं लेकिन यहां भूल जाते हैं हमारी खुशियां हमारे अंदर ही हैं बस उन्हें बहार निकालना होगा याद रखिए जो इनसान खुश्यों के लिए किसी दूसरों पर निर्भा रहता है वहां कभी खुश नहीं रह पाता जो इनसान अपने अंदर खुश्यों को ढूंटा है वहां हमेशा खुश रहता है